बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस lecture के अंदर अब हम देखने वाले हैं डिफरेंट किस्म के चार्ट्स और डिफरेंट किस्म की स्टैटिस्टिकल एनालिसिस जो एक्सेल के अंदर हम परफॉर्म कर सकते हैं। एक्सेल के अंदर चार्ट्स बनाना आसान है, लेकिन उनको इंटरप्रेट करना बहुत मुश्किल होता है किसी भी किस्म के प्लॉट्स चार्ट्स को जब भी हम कहीं पे लिखते हैं। तो आज के इस lecture के अंदर मैं प्रॉपर आपको कुछ एडिन्स बताऊंगा जिनके थ्रू हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस भी करते हैं और स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करने के साथ साथ हम चार्ट्स भी बना के उस पर स्टैटिस्टिक्स को शो करने वाले हैं। So let's jump into it. Screen आपके सामने हाजिर है। सबसे पहला काम आपने ये करना है, आपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाके आपने, मैं ये सारी की सारी अपनी टैब्स बंद कर लेता हूँ। आपने गूगल पे जाके लिखना है रियल स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स रिसोर्स पैक। ये लिखने के बाद इस एक्सटेंशन को आपने इंस्टॉल करना है। रिसोर्स पैक पे जाने के बाद आपने यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये मैंने पिछले lecture में बताया था। ये आपके पास एक्स रियल स्टैट्स टू वर्जन जो है वो आ जाएगा। मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है ये। तो मेरे पास कहाँ पे मौजूद है, डॉक्यूमेंट्स के अंदर अगर मैं जाऊँ तो ये मेरे पास एक्स रियल स्टैट की एक्स एल एम फाइल पड़ी है। मैं इसको प्रॉपर्टीज़ में ले जाऊँगा और यहाँ पे मैं इसको अनब्लॉक करूँगा, क्योंकि मेरे पास अक्सर औकात जो है वो डिफरेंट किस्म की जो शीट्स हैं वो चल रही होती हैं, but you have to unblock it. कैसे करना है मैं भी आपको दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल ये मेरे पास डाउनलोड में आ गई ये वाली चीज़, इसको मैं प्रॉपर्टीज़ में ले जाता हूँ। प्रॉपर्टीज़ में यहाँ पे जाके आपने इसे अनब्लॉक करना है, ठीक है। जैसे इसे डाउनलोड करना है, अनब्लॉक करने के बाद अप्लाई करना है, ओके कर देना है। तो ये मैंने एक बेसिक एड इन डाउनलोड की है जो मैंने इस वेबसाइट से की है, रियल स्टैटिस्टिक्स रिसोर्स पैक से। आप गूगल पे जाके लिखेंगे रियल स्टैटिस्टिक्स रिसोर्स पैक, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो ये यहाँ से आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये फाइल आ जाएगी। फाइल को यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है और यहाँ से अनब्लॉक कर देना है। ये काम मैंने अभी तक आपको बताया, ठीक है। जैसे आप अनब्लॉक करेंगे अगला काम आपका फिर स्टार्ट होता है। आपने एक्सेल की शीट ओपन करनी कोई भी, यहाँ पे आ जाना है। ओपन करने के बाद फाइल पे जाना है, ऑप्शन पे जाना है, एड-इन्स पे जाना है, गो पे जाना है। जाने के बाद ब्राउज पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जहाँ पे आपने वो एड इन डाउनलोड की है, जैसे मेरे पास ये डॉक्यूमेंट्स के अंदर है, वहाँ से आपने उस एड इन को ओपन कर लेना है। जैसे मैंने ये एक्स रियल स्टैटिस्टिक्स जो है, रियल स्टैट्स जो है, इसे ओपन किया, येस किया और ओके करके यहाँ पे चेक इन कर दिया। तो ये मेरे पास एक्सटेंशन जो है वो इंस्टॉल हो चुकी है इनसाइड एक्सेल। तो ये एक्सटेंशन क्या करती है, ये बेसिकली आपके जितने भी स्टैटिस्टिकल एनालिसिस है वो परफॉर्म करने में आपको हेल्प आउट करती है। और ये लेवल की एक्सटेंशन है जब भी आपने कोई भी स्टैटिस्टिक्स का काम करना होता है इनसाइड microsoft excel.
अब आप में से कितने लोग हैं जिनके पास ये ऑलरेडी एड इन पड़ी हुई है? अगर नहीं पड़ी तो अभी इसको डाउनलोड करें और अपने पास इंस्टॉल करें। ये टोटली फ्री एड इन है और एक्सेल के अंदर आपको बेबहा काम करने में हेल्प आउट करती है। स्क्रीन पे अगर आप देखें तो यहाँ पे ये एड इन इंस्टॉल होने के बाद ऐसे आ गई है एड इन के नाम से, और यहाँ पे रियल स्टेटिस्टिक्स मेरे पास यहाँ पे देखें तो ये मेरे पास मौजूद है, जिसमें डेटा एनालिसिस टूल पैक मेरे पास आ चुका है। अगर आप गौर करें तो डेटा एनालिसिस टूल्स मेरे पास आ चुके हैं, ठीक है। सो ये एड इन कुछ इस तरीके से ओपन होती है और इसके अंदर जो एनालिसिस हैं ये आपके सामने मौजूद है। डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स है, रिग्रेशन है, अनोवा है, टाइम सीरीज है, मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स है, correlation है एंड माइसलेनियस एनालिसिस है। यानी कि जितने भी स्टैटिस्टिकल एनालिसिस हैं वो तकरीबन सारे के सारे यहाँ पे मौजूद हैं जो बेसिक डेटा एक्सप्लोरेशन के लिए यूटिलाइज़ किए जाते हैं। और जितने भी लोग थीसिस लिख रहे हैं अभी इस वक्त, वो बायोलॉजिकल साइंसेज के फील्ड में हो या मैथमेटिकल साइंसेज या नेचुरल साइंसेज, किसी भी लाइफ साइंसेज के फील्ड में, तो उनके लिए ये एक्सटेंशन बहुत ही इंपॉर्टेंट किरदार अदा करने वाली है, ठीक है। ये मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया। इंस्टॉल करने के बाद अब हम क्या करते हैं, कोई भी एक एनालिसिस लेते हैं और उस पर डिफरेंट किस्म के स्टैटिस्टिकल टेस्ट जो है वो लगा के देखते हैं, ठीक है। कोई भी एक डेटा उठा लेते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास यहाँ पे एक है, से फॉर एग्जांपल ग्रुप है मेरे पास, वो है स्टूडेंट्स का, ठीक है, और एक है मेरे पास टीचर्स का। दो ग्रुप्स हैं मेरे पास। स्टूडेंट्स की जो एज है वो 25 है, 20 है, 19 है, 23 है, 24 है, 30 है, ठीक है। ये मेरे पास छः स्टूडेंट्स हैं और टीचर्स मेरे पास हैं 35, 33, 30, 28, 29, 25। ये मेरे पास टीचर की एज है, ठीक है। ये एज है स्टूडेंट की और टीचर की, ठीक है। ये दोनों मेरे पास एजेस आ गई हैं। अब होता क्या है कि जब भी आपने कोई एनालिसिस करना होता है, सबसे पहला काम जब भी मैं कोई डेटा लेता हूँ तो मैं उसको टेबल के अंदर कन्वर्ट करता हूँ। मैं कंट्रोल टी दबा के ये टेबल आ गया मेरे पास। टेबल के बाद आप इसका जो बेसिक डेटा बार्स हैं वो भी शो करवा सकते हैं, कलर बार भी शो करवा सकते हैं, आइकन सेट भी, ग्रेटर देन भी, टॉप टेन भी एंड बाकी चीज़ें भी। चार्ट्स भी बना सकते हैं समथिंग लाइक दिस, और टोटल्स भी कर सकते हैं समथिंग लाइक दिस, एवरेज और सम जो भी आपने लेके आना है। लेकिन उससे भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं अभी आपको सिखाने वाला हूँ, वो है तीन बेसिक स्टैटिस्टिक्स होते हैं जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखने होते हैं, वो किसी भी काम के लिए बहुत ज़रूरी है। पहला है मीन, दूसरा है स्टैंडर्ड डेविएशन और तीसरा है स्टैंडर्ड एरर, ठीक है। स्टैंडर्ड डेविएशन, तीसरा है स्टैंडर्ड एरर। ये तीन ऐसी टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी होती हैं जब भी आपने स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करना होता है। अब हमारे पास दो ग्रुप्स हैं, एक है स्टूडेंट का, एक है टीचर्स का। हम इन दोनों ग्रुप्स को जब कंपेयर करते हैं उस वक्त हम t test को यूज़ करते हैं या जी टेस्ट को यूज़ करते हैं, ठीक है, जब दो ग्रुप्स को कंपेयर करते हैं। लेकिन हमारे पास इंडिविजुअल स्टूडेंट्स का भी ग्रुप है और टीचर्स का भी। तो जब हम एक कॉलम को एनालाइज करते हैं तो उसको बोलते हैं Univariate, यानी कि ये एक कॉलम एक वेरिएबल है। तो Univariate में एक कॉलम को स्टडी करते हैं इनसाइट, Bivariate में दो कॉलम्स के रिलेशनशिप्स को स्टडी करते हैं, कॉलम्स को स्टडी करते हैं। फिर आता है आपके पास तीन या तीन से ज़्यादा, तो उसको हम बोलते हैं मल्टीवेरिएट, तीन और ग्रेटर देन, बल्कि उसको मैं greater than and equal to three कह देता हूँ कॉलम्स, ठीक है। अब univariate analysis, bivariate analysis and multivariate analysis, ये exploratory data analysis की मेजर टाइप्स हैं, ठीक है। Univariate, bivariate, मल्टीवेरिएट। Univariate क्या होता है कि एक ही डेटा कॉलम को स्टडी करना, एक ही कॉलम के ऊपर छानबीन करना, यानी कि स्टूडेंट्स को सेपरेटली देखना इनके कॉलम में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, और टीचर्स को सेपरेटली देखना, ठीक है। अब मैं आपको Univariate Analysis पहले करके दिखाने लगा हूँ स्टूडेंट्स का। अब यहाँ पे मैं एक नई शीट बनाता हूँ, इसका नाम रख लेता हूँ Univariate, और यहाँ पे टॉप पे आके इसे पेस्ट कर देता हूँ स्टूडेंट्स के डेटा को। ये मेरे पास स्टूडेंट्स का डेटा आ गया। अब इसी डेटा के बारे में जितनी भी हम इंफॉर्मेशन लेंगे वो सारे के सारा इसी का Univariate Analysis होगा। फॉर एग्जांपल इसकी जो एवरेज है यानी कि मीन कितना है, फिर इसमें अगर हम देखें तो स्टैंडर्ड डेविएशन कितनी है, स्टैंडर्ड एरर कितनी है, काउंट यानी कि इनकी वैल्यूज़ कितनी है, फिर ये किस तरीके से प्लॉट बन रहा है जिसको हम बोलते हैं मिनिमम वैल्यू, फिर आप देखेंगे मैक्सिमम वैल्यू। इसके अलावा आप और भी काफ़ी चीज़ें देखेंगे। तो आहिस्ता आहिस्ता हम देखते हैं किस तरीके से इन चीज़ों को हम एक्सप्लोर कर रहे हैं। सबसे पहला काम ये है कि जब भी आपने किसी एक कॉलम के स्टडी करना होता है तो पहले आप उसकी एवरेज निकालते हैं। यहाँ पे मैं लिखूंगा एवरेज, और एवरेज का फार्मूला लगाने के बाद इन सभी को सिलेक्ट करूँगा तो मेरे पास एवरेज आ जाएगी ये तेईस इशारिया पाँच ऑन एन एवरेज जो है मेरे पास एज है स्टूडेंट्स की तेईस इशारिया पाँच। इसको मैं येलो कलर हाईलाइट इस वजह से कर रहा हूँ ताकि आप इसमें फ़र्क देख सकें as compare to other columns, ठीक है। सो तेईस इशारिया पाँच हमारे पास बेसिक जो है वो एवरेज है। स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए आप इक्वल टू लगाते हैं, फॉर्मूला है S T D E V standard dev, और यहाँ पे अगर आप देखें तो मैंने जैसे फार्मूला लगाया तो ये मेरे पास स्टैंडर्ड डेविएशन का फार्मूला आ गया विच इज़ दिस वन। मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ एस टी डी ई वी, फिर मैंने क्या करना है, नंबर की सारी की सारी रेंज ले आनी है। ये आ गई मेरे पास सारी की सारी रेंज, ये मेरे पास स्टैंडर्ड डेविएशन आ गई, ठीक है। इसके बाद हमारे पास एक और फार्मूला होता है जिसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड एरर। और स्टैंडर्ड एरर क्या होती है, अगर आप गौर करें Codanics पे जाएं और हमारे पास ये जो स्टैटिस्टिक्स की बुक है एबीसी ऑफ स्टैटिस्टिक्स, इस पे आएँ। यहाँ पे अगर आप सर्च में जाके स्टैंडर्ड एरर लिखेंगे तो आपके पास स्टैंडर्ड एरर जो है वो ओपन हो जाएगी, something like this. Let's see.
मेजर ऑफ वेरिएबिलिटी में रेंज है, वेरिएंस है, स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होती है ये भी लिखा हुआ है इस पर। ये स्टैंडर्ड एरर है। तो स्टैंडर्ड एरर बेसिकली क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है, अगर आप गौर करें इस, इस बुक के अंदर तो आपके सामने इस तरीके से स्टैंडर्ड डेविएशन जो आपने निकाली है अभी, जो फंक्शन बिल्ट इन था, ये है स्टैंडर्ड डेविएशन जिसको सिग्मा से शो करते हैं, divided by square root of number of columns, number of values. तो हम क्या करते हैं, स्टैंडर्ड डेविएशन को डिवाइड करते हैं उसकी नंबर ऑफ वैल्यूज़ पे, यानी कि एन क्या है, नंबर ऑफ वैल्यूज़ कितनी है। सो पहले मैं क्या करूंगा, नंबर ऑफ वैल्यूज़ को निकालूंगा जो काउंट है, ठीक है। तो काउंट के लिए इज इक्वल टू काउंट का फंक्शन लगाऊंगा और यहाँ से इस रेंज को सिलेक्ट कर लूँगा, वो है सिक्स। इसका मतलब है कि this divided by under root या square root of six is equal to standard error, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ये काउंट का स्क्वायर रूट लेना है और इसको स्टैंडर्ड डेविएशन को हमने लिख लेना है। तो मैं क्या करता हूं, इक्वल टू दिस वन, ये जो स्टैंडर्ड एरर पहले ही निकली है, डिवाइडेड बाय ये जो सिक्स है इसका स्क्वायर रूट लेना, तो मैं एस क्यू आर टी लिखूंगा, एस क्यू आर टी, और ये फॉर्मूला बेसिकली कैपिटल लेटर्स के अंदर है, एस क्यू आर टी। जैसे मैं लिखूंगा, लिखने के बाद ये जो सिक्स है इसको सिलेक्ट कर लूंगा, ब्रैकेट बंद कर दूंगा, and this is called standard error, ठीक है। ये बेसिकली मेजर ऑफ वेरिएबिलिटी होती है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए, या सेंट्रल टेंडेंसी से आपका डेटा कितना साइडों पे मूव कर रहा है, ठीक है। इसको पढ़ने के लिए आपको मैं बुक जो मैंने अभी बताई है इसको रिकमेंड करूंगा, वहां पे जाके आप देखें कि स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है, स्टैंडर्ड एरर क्या है, और ये बेसिकली मेजर ऑफ वेरिएबिलिटी क्या होती है, जिसमें वेरिएंस भी है, रेंज भी है। हम ये भी चीज़ें देखेंगे, इंटरक्वार्टाइल रेंज भी देखेंगे, वेरिएंस भी देखेंगे एंड सम अदर थिंग्स भी। बट फॉर नाउ जो इंपॉर्टेंट है वो है count, standard error, standard deviation, mean. अब मुझे मिनिमम वैल्यू चाहिए, आंखों से देख के पता चल रहा है कि उन्नीस जो है वो सबसे छोटी वैल्यू है, लेकिन आप इक्वल टू मिन लगा के इस सारी रेंज को सिलेक्ट करें, हेयर यू गो, आपके पास सबसे छोटी वैल्यू आ गई। मैक्स लिखेंगे तो आपके पास सबसे मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी। तो ये मैं Univariate Analysis यानी कि एक ही वेरिएबल को छानबीन कर रहा हूँ, ठीक है। सो ये एक ही वेरिएबल की छानबीन हो रही है हमारे पास, राइट। अब ये हमारे पास इस तरीके से वेरिएबल आ गया, ये हमारे पास वेरिएबल है और इसको हम इस तरीके से देख रहे हैं। अब एक और काम हम कर सकते हैं, मैं इक्वल टू रेंज लिखता हूँ यहाँ पे, तो मेरे पास इसकी रेंज भी आ सकती है, बट आई वुड से उसकी बजाय अगर मैं यहाँ पे वेरिएंस लिखूँ तो मेरे पास डिफरेंट किस्म के इसके वेरिएंस भी निकल के आ सकते हैं। अगर आप गौर करें, मैंने सिर्फ वी ए आर लिखा है, आप देखें कि यहाँ हमारे पास पूरी पॉपुलेशन का है वेरिएंस, फिर ये variance estimate variance based on the samples है, और इसको अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप चेक करें हमारे पास।
ये पूरी रेंज आ गई and this is our variance 15.5, यानी कि टोटल हमारे पास 23 है लेकिन 15.5 हमारे पास वेरिएंस है किस चीज़ का, जो हमारे पास एज आ रही है। So this is how you can calculate multiple things, लेकिन मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन ये हमारे पास इस तरीके से आ गई है, ठीक है। समझ आई बात की? तो ये स्टूडेंट्स का हमारे पास हो गया Univariate Analysis. इसी तरीके से अब मैं क्या करूँगा, इसी शीट को डुप्लीकेट भी कर सकता हूँ, बल्कि मैं एक और काम कर सकता हूँ कि मैं टीचर्स को कॉपी करूँ, कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसको पेस्ट करूँ, पेस्ट करने के बाद इस सारे के सारे वैल्यूज़ को उठाऊँ, कॉपी करूँ, कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे इन्हें पेस्ट कर दूँ। नाउ यू विल सी कि ये जो फॉर्मूले हैं और रेंज है ये ऑटोमेटिकली चेंज होके इस जगह पे लग गई है, ठीक है। तो जब आप कॉपी पेस्ट करते हैं तो आपके पास टीचर्स की वैल्यू ये आ गई है, इनकी मीन और बाकी चीज़ें, और आपके पास स्टूडेंट्स की ये आ गई, ठीक है। ये Univariate Analysis है जब आप सिंगल सिंगल को देखते हैं। Bivariate में क्या होगा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ Bivariate। इसके अलावा और भी काफ़ी चीज़ें, I am not going into the details at the moment. Bivariate पहले मैं आपको बता दूं, Bivariate में हम दोनों कॉलम्स को उठाएंगे, कॉपी करेंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे। अब हम इन दोनों कॉलम्स को इकट्ठा स्टडी करेंगे, एक दूसरे के साथ इसका लिंक देखेंगे। होपफुली आपको पहले ही पता है कि मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन और बाकी चीज़ें तो इस तरीके से आ जाती हैं। मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट किया तो एक की आ गई, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो दूसरे वाले की आ गई है वैल्यूज़। वही जो फॉर्मूले हैं वो मैं पेस्ट कर रहा हूँ बेसिकली, ठीक है। ऑटोमेटिकली वो पेस्ट हो गए फॉर्मूले, और अगर आप चाहें तो ये वैल्यूज़ भी लिख सकते हैं कि ये मीन क्या है, बाकी चीज़ें क्या है, ठीक है। मीन जो है इसको एवरेज बोला जाता है स्टैटिस्टिकल लैंग्वेज के अंदर। अच्छा जी, अब आपको समझ आ गई होगी कि अभी तक Bivariate क्या है। हमने जब इनको इकट्ठे स्टडी करना है, दिस इज कॉल्ड Bivariate, ठीक है। अब ज़रा गौर कीजिएगा, मैं यहाँ पे इन दोनों को सिलेक्ट करके इंसर्ट में जाता हूँ, यहाँ पे मैं रिकमेंडेड चार्ट्स में जाता हूँ और ये वाला चार्ट जो है इसको आपके सामने मैं शो कर देता हूँ, ठीक है। एक तरीकाकार तो ये है कि मैं ऐसे चार्ट बना दूँ, दूसरा तरीकाकार ये है कि मैं यहाँ पे चार्ट बना दूँ, ये वाला स्कैटर प्लॉट, ठीक है। एक साइड पे टीचर्स आ जाएंगे, एक साइड पे स्टूडेंट्स आ जाएंगे, and then you can have a look कि स्कैटर चार्ट कैसा नज़र आ रहा है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मैं इंसर्ट पे जाऊँ, यहाँ पे बार चार्ट को मैं बनाऊं, यहाँ पे कुछ नहीं नज़र आ रहा आपको। यहाँ से मैं राइट क्लिक करूँ, डेटा को सिलेक्ट करूँ, ठीक है। अब गौर कीजिएगा, मैं यहाँ पे अब डेटा अपना ऐड करूँगा। ये मैंने डेटा ऐड कर दिया और अगर आप गौर करें ये तो छः की छः वैल्यूज़ को सेपरेटली लिख रहा है, ठीक है। What we have to do, we have to only draw mean of each value. मिसाल के तौर पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, सेलेक्ट डेटा करता हूँ, ऐड लीजेंड की एंट्री ऐड करता हूँ, सीरीज़ का नेम यानी कि स्टूडेंट्स, ठीक है, सीरीज़ की वैल्यू क्या है, ये वाला mean. Let's see, right click, select data, chart range. इसका एक और तरीका कर लेते हैं, लेट मी सी। यहाँ पे लिख लेते हैं स्टूडेंट, यहाँ पे लिख देते हैं teachers, students and teachers, and यहाँ पे इनकी एवरेज वैल्यू लिख देते हैं, ये है तेईस इशारिया पाँच। मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ, राइट क्लिक करके वैल्यू पेस्ट करनी है, ये है मीन, या मैं राइट क्लिक करके ना यहाँ पे सेल का रेफरेंस भी पेस्ट कर सकता हूँ, जो स्पेशल वैल्यू पेस्ट की जाती है। राइट क्लिक करके यहाँ पे मैं सेल रेफरेंस पेस्ट कर सकता हूँ, यानी कि लिंक कर सकता हूँ उसी सेल को, जो इस सेल की वैल्यू होगी वो वहाँ पे होगी। जैसे मैं यहाँ पे 24 करता हूँ, वहाँ पे भी 24 हो जाएगी, but I will just undo that. यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद यहाँ पे इसे मैं पेस्ट करता हूँ। से फॉर एग्जांपल मैं इसे रख देता हूँ अगेन लाइक दिस, ठीक है। तो ये हमारे पास स्टूडेंट्स एंड टीचर को ऐसे भी कर सकते हैं। एक दूसरा तरीकाकार ये है कि मैं इसको यहाँ से बल्कि ऐसे कर लेते हैं, स्टूडेंट्स एंड टीचर्स ऐसे रख लेते हैं, पेस्ट किया, ये दोनों के मीन आ गए लाइक दिस, और यहाँ से हम सेल का लिंक देना है, ये आ गए, ठीक है। अब मैं राइट क्लिक करके सेलेक्ट डेटा करता हूँ, डेटा करने के बाद ऐड करता हूँ, ऐड करने के बाद not this one, data add करना है भाई, यहाँ पे आके ये डेटा ऐड करता हूँ एंड here you go. अब आप देख रहे हैं कि आपके पास जो वैल्यूज़ आ रही हैं ना चार्ट के ऊपर, ये चार्ट जो है ये शो कर रहा है आपको दो वैल्यूज़ का मीन, यानी कि ये जो वैल्यू है स्टूडेंट की, इसका हमने मीन काउंट कर लिया, इसका मीन है हमारे पास 23.5, ठीक है। हम सभी को बार प्लॉट में शो नहीं करते। फिर टीचर आ गया, टीचर्स की वैल्यू है ये वाली और टीचर की एज है 30, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से बनाने के बाद अगला काम हम करेंगे, हम दोनों की स्टैंडर्ड डेविएशन या स्टैंडर्ड एरर को इसमें ऐड करेंगे। वो कैसे, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एरर बार्स पे क्लिक करता हूँ।
स्टैंडर्ड एरर या परसेंटेज या मोर ऑप्शन पे, क्योंकि स्टैंडर्ड एरर हमने ऑटोमेटिकली खुद से कैलकुलेट की है। मैं मोर पे जाता हूँ, जाने के बाद आप यहाँ से कस्टम वैल्यूज़ ऐड करेंगे, कस्टम वैल्यूज़, और वो कस्टम वैल्यूज़ कैसे ऐड कर सकते हैं, आप जो है वो वैल्यूज़ को यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकते हैं कि कौन सी रेंज रखनी है वैल्यूज़ की। फिक्स्ड वैल्यू रखेंगे वो भी आ जाएगी, स्टैंडर्ड एरर रखनी है वो भी आ जाएगी, कस्टम वैल्यूज़ रखेंगे तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। अब कस्टम वैल्यू के लिए आपको क्या करना पड़ता है, let me just open it a bit. यहाँ से स्पेसिफाई करनी पड़ती है कौन सी कस्टम वैल्यू, पॉजिटिव वैल्यू कौन कौन सी हैं, अगर आप गौर करें वो आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि ये मेरे पास दोनों हैं, नेगेटिव वैल्यूज़ भी यही हैं, क्योंकि ऊपर या नीचे दोनों साइडों पे अगर आप दोनों वैल्यूज, सॉरी मैंने ये स्टैंडर्ड एरर को ऐड करना है, नॉट स्टैंडर्ड डेविएशन। तो अब आप जो गौर करें यहाँ पे, ये जो आपके पास बार्स आई हैं ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये बेसिकली वेरिएंस है, बेसिकली स्टैंडर्ड एरर है फ्रॉम दिस मीन, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया। आप यही चीज़ स्टैंडर्ड डेविएशन की भी लगा सकते हैं, यहाँ से स्पेसिफिक वैल्यू सेलेक्ट करें, स्टैंडर्ड डेविएशन को सिलेक्ट कर लें और यहाँ से भी स्टैंडर्ड डेविएशन को सिलेक्ट कर लें, ठीक है। ये थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी, बट आई वुड रिकमेंड कि आप स्टैंडर्ड एरर की वैल्यूज़ को यहाँ पे शो करें, because that's actually easy and doable for interpretation, कि आपने इंटरप्रेट कैसे करना होता है किसी भी ग्राफ को, ठीक है। अब आप गौर करें, आपके पास ये प्लॉट आ गया, उसके ऊपर स्टैंडर्ड एरर आ गई और ये स्टूडेंट्स एंड टीचर इस तरीके से आ गए। अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप स्टाइल चेंज कर सकते हैं या यहाँ से चार्ट का डिज़ाइन चेंज कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से पहले तो कलर चेंज करना चाहता हूँ, कोई भी कलर आप रख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे चेंज किया तो मेरे पास ये कलर आ रहे हैं बार बार। लेआउट करनी है तो आप यहाँ से लेआउट भी चेंज कर सकते हैं। यूजुअली मल्टीपल लेआउट्स यहाँ पे अवेलेबल होती हैं, लेकिन मैं अपनी लेआउट बना के उसको मैं सेव करता हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि आप किस तरीके से चीज़ों को देखते हैं। तो मैं इस एक बार को सिलेक्ट करता हूँ, सिंगल को, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, डबल क्लिक इस पर करता हूँ, ये वाली बार के ऊपर। यहाँ से मैं फिल के ऊपर जाके इसके सॉलिड लाइन को चेंज कर देता हूँ। ये बॉर्डर है, सॉरी इसको नहीं, फिल के ऊपर जाके सॉलिड फिल में जाके यहाँ से इसका कलर मैं थोड़ा सा लाइटिश कर देता हूँ, रेड कलर का, ठीक है। और यहीं से मैं इसका बॉर्डर चेंज कर देता हूँ। ये रहा मेरे पास सॉलिड लाइन बॉर्डर, और यहाँ पे जाके मैं इसको ब्लैक बॉर्डर कर देता हूँ एंड इसकी जो विड्थ है मैं थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ, वन पॉइंट पे कर देता हूँ। सेम वही काम मैं इस पर क्लिक करता हूँ, फिल पे जाके सॉलिड फिल करता हूँ। इसको रेड की बजाय मैं ग्रीन या इस तरीके से ग्रीन कर देता हूँ। चलिए, तो ये मेरे पास हो गया। अब इसकी सॉलिड लाइन में लगाता हूँ और इसको वन पॉइंट कर देता हूँ, ठीक है। Now you can see a big difference between this plot and the other plot जो हमने स्टार्ट में बनाया था। ऐसा ही है, ये वाले प्लॉट में और स्टार्ट वाले प्लॉट में फ़र्क आया नज़र। अब इसको और भी अच्छा करते हैं, मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाऊं कि जब हम इंप्रूवमेंट कर रहे होते हैं किसी भी प्लॉट के अंदर तो किस किस किस्म की इंप्रूवमेंट हो रही होती है। Just give me one second, copy.
ये हमारा प्लॉट है। अब हमने क्या करना है, इसकी ग्रिड लाइंस को रिमूव करना है। आप ग्रिड लाइंस को सिलेक्ट करें, डिलीट का बटन दबा दें, ये पिछली ग्रिड लाइंस रिमूव होगी। अब आपने यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सॉलिड लाइन लगानी है, नीचे भी क्लिक करना है और सॉलिड लाइन लगा देनी है, ठीक है। यानी कि वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस पे क्लिक करके सॉलिड लाइन लगा देनी है, ठीक है। सॉलिड लाइन नहीं, नहीं लगानी, सिर्फ इसको 1 पॉइंट या 1.5 कर देना है। मैं इसको 1.5 कर देता हूँ। 1.5 करने के बाद आप गौर करें कि यहाँ पे हमारे पास लाइन के अलावा हमारे पास यहाँ पे अगर आएँ तो हमारे पास डिफरेंट किस्म की एक्सिस ऑप्शन भी मौजूद हैं। तो एक्सिस ऑप्शन पे जाने के बाद मैं क्या करता हूँ, टिक मार्क्स पे क्लिक करता हूँ और मैं मेजर टिक मार्क्स जो है आउटसाइड करता हूँ। ये देखें टिक मार्क्स आ गए, और जो इनसाइड है वो माइनर टिक मार्क्स करता हूँ, समथिंग लाइक दिस। तो अगर आप चाहते हैं इनसाइड वाले रिमूव कर दें, सिर्फ आउटसाइड वाले एक ही रखें, मेजर टिक मार्क्स। इसी तरीके से अगर आप इस एक्सिस को सिलेक्ट करें तो यहाँ से वही मेजर टिक मार्क्स आप आउटसाइड को कर सकते हैं। तो ये आपके मेजर टिक मार्क्स हैं। फिर आप देखें यहाँ पे लेबल्स मौजूद हैं, आप अपने लेबल्स को डिफरेंट वैल्यूज़ के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि ये मेरे पास 10 से 35 है, 0 से 35, दैट्स फाइन। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि लेबल को चेंज करना तो वो भी आप कर सकते हैं, नंबर्स को भी चेंज कर सकते हैं। So for me it's fine. Label position next to axis होनी चाहिए, लो होनी चाहिए, हाई होनी चाहिए, it should be next to axis. अब चलते हैं अगली चीज़ की तरफ। अगला काम आपने ये करना है कि यहाँ पे इस एक्सिस को सिलेक्ट करना है, होम पे जाना है और यहाँ से इसका कलर जो है वो आपने ऑटोमेटिक कर देना है, यानी कि ब्लैक कलर। अभी ये ग्रेइश है, यहाँ पे भी सिलेक्ट करता हूँ, होम पे जाता हूँ, इसको भी ऑटोमेटिक कर देता हूँ ताकि ये ब्लैक हो जाए। पहले ये वाला कलर था थोड़ा सा लाइट, तो हमने इसको हार्ड ब्लैक दे देना है क्योंकि प्रिंटिंग में अच्छा लगेगा अगर आपने इसको प्रिंट करना है। नेक्स्ट थिंग इज मैं इसको कंट्रोल बी करके बोल्ड कर देता हूँ, यानी कि जो एक्सिस हैं आपके वो बोल्ड हो जाएं, यहाँ से भी यहाँ से भी, ठीक है। तो ये प्लॉट हमारे पास इस तरीके से आ गया। अब अगला काम करते हैं, एरर बार्स को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हम एरर बार्स को फिल में जाके सॉलिड लाइन कर देते हैं और इसको भी 1 पॉइंट कर देते हैं क्योंकि हमने बार्स के बॉर्डर्स को भी 1 पॉइंट दिया हुआ है। अब आप ये वाला प्लॉट देखें और ये वाला देखें, फ़र्क नज़र आ रहा है। अब एक काम और करना है, हमने प्लस के बटन पे क्लिक करना है और एक्सिस के टाइटल्स ऐड करने हैं। लेफ्ट साइड पे है एज और कॉमा लगा के आपने ईयर्स में एज लिखी है, ठीक है, ईयर्स के अंदर एज है, इसको भी आपने बोल्ड करना है। सिलेक्ट करने के बाद, बोल्ड करने के बाद यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, बोल्ड करता हूँ, यहाँ से इसका कलर ऑटोमेटिक कर देता हूँ, ठीक है। सो यहाँ पे दूसरी चीज़, इसको ये दूसरा एक्सिस जो है इसे मैं वैसे रिमूव कर देता हूँ क्योंकि हमें पहले पता है स्टूडेंट वर्सेस टीचर, ठीक है। ये हमारे पास दो चीज़ें आ गई। यहाँ तक क्लियर होगा, यहाँ तक क्लियर होगी बात?
जिनको वीडियो के टाइटल से इशू आ रहा था कि उसके स्पेलिंग गलत है, मैंने ठीक कर दिए, चेक कर लें, ठीक है। अब आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हमारे पास ये दोनों चीज़ें जो हैं वो प्लॉट के अंदर हमने सेव कर ली हैं। अब हमने देखना है, क्वेश्चन हमारा ये है कि क्या टीचर्स की एज ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू स्टूडेंट्स की एज के। एक तो हमारे पास प्लॉट बता रहा है कि बिल्कुल ज़्यादा है, यहाँ पे इतना फ़र्क है, अगर आप गौर करें यहाँ से लेके यहाँ तक फ़र्क है। दूसरा तरीका ये होता है कि बजाय इसके कि आप प्लॉट को देखें, मैं पहले वाले प्लॉट को रिमूव कर रहा हूँ, ये प्लॉट मैं ऊपर ले आता हूँ, आप इन दोनों में फ़र्क देखें कितना है, 30 से 23.5 निकालें तो कितना फ़र्क है। अगर मैं डिफरेंस लिखूँ यहाँ पे तो that is equal to this one minus this one, तो ये मेरे पास 6.5 का डिफरेंस है दोनों के मीन्स में फ़र्क का। जब भी आप कंपेयर देख कंपेयर करते हैं दो चीज़ों को तो उसके लिए या तो t test यूज़ करते हैं या जी टेस्ट, और जी टेस्ट या t test आपके मीन को कंपेयर करता है based on your values and standard error, ठीक है। मीन वर्सेस स्टैंडर्ड एरर या स्टैंडर्ड डेविएशन को अपने अकाउंट में रखता है। अब हमने क्या करना है, हमें पता लग गया कि दोनों में फ़र्क है, लेकिन स्टेटिस्टिकली सिग्निफिकेंस देखने के लिए हमें इन दोनों को कंपेयर करना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे, मैं इस डेटा को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करने के बाद मैं एड इन पे चला जाता हूँ, डेटा एनालिसिस टूल वाले में चला जाता हूँ। अब यहाँ पे जाके हमारे पास डिफरेंट किस्म के जो स्टेटिस्टिकल एनालिसिस है उनमें देखते हैं कि हमारे पास क्या t test मौजूद है। अगर हुआ तो यहाँ से लगाएंगे, वरना we will have other thing. Regression में जाता हूँ, there is no test. ANOVA में जाता हूँ तो अगर आप गौर करें तो हमारे पास यहाँ पे अनोवा ही है सारे के सारे, टाइम सीरीज़ में हमारे पास यही है। यहाँ पे देखें तो मल्टीवेरिएट है, correlation टेस्ट में ये वाले हैं, और ये हमारे पास t test पड़ा हुआ है and non parametric equivalent miscellaneous में। t test में गया मैं, डबल क्लिक किया तो हमारे पास इनपुट रेंज हमने दी हुई है पहले ही, दूसरी और ये दोनों हमने इनपुट रेंज दी हुई है। लेकिन हमने इनपुट रेंज कैसे देनी है मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ। यहाँ पे क्लिक करना है आपने और यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है, ये आपकी इनपुट रेंज आ गई। यहाँ पे क्लिक करना है, ये दूसरे की इनपुट रेंज आ गई, ठीक है। और अब आपने अगला काम क्या करना है, column headings include with data, बिल्कुल इंक्लूड है डेटा के साथ। Use standard stacked format for two sample t test. Alpha आपने रखा 0.05, अगर आपको नहीं पता ये क्या है तो ये बेसिकली आपका कॉन्फिडेंस इंटरवल होता है 95% पे। t test हमने रखा है, टू सैम्पल t test है, इंडिपेंडेंट है क्योंकि एक ही सैंपल का बार बार टेस्ट नहीं है। पेयर्ड वो होता है कि आप एक ही एज को 10 साल बाद देख रहे हैं या एक ही सैंपल को खाना खाने के पहले वेट देख रहे हैं और खाना खाने के बाद, और उन दो ग्रुप्स को देख रहे हैं, तो ये अनपेयर्ड है, इस वजह से हम इसको यूज़ करेंगे। फिर हमारे पास क्योंकि नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट ऑप्शन कोई नहीं है तो मैं इसको ऑन ही नहीं करता क्योंकि हमारे पास ये पैरामेट्रिक है। I assume that. Output range मैं कहाँ पे इसे प्रिंट करना चाहता हूँ वो मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगा। मैं चाहता हूँ कि इसके रिजल्ट यहाँ पे इस जगह पे प्रिंट हो, यहाँ से स्टार्ट हो, ठीक है। मैं ओके प्रेस करता हूँ and we have the results for t test here.
इतना आसान है t test लगाना, ये आपके पास टेस्ट पड़े हुए हैं, ठीक है। अब आप अगर गौर करें हमारे पास इक्वल एंड अनइक्वल वेरिएंस दोनों का आ गया एनालिसिस, वन टेल का भी आ गया, टू टेल का भी आ गया। ये हमारी है P value which is less than point zero five, तो इसका मतलब है ये हमारे पास सिग्निफिकेंट है, टू टेल में भी वन टेल में भी। मिसाल के तौर पे ये वैल्यू हमें बताती है if this is less than point zero five that means कि इन दोनों में फ़र्क है, यानी कि टीचर्स की एज बड़ी है एज़ कंपेयर टू स्टूडेंट्स की एज के, दैट इज़ 6.5 का डिफरेंस। सो हम कह सकते हैं teachers are 6.5 years older than students age on an average, and this has been done by significant test of, uh, t test, student t test की बेस पे। सेम यही चीज़ हमारे पास अनइक्वल और इक्वल वेरिएंस की बेस पे चल रही है, और यहाँ पे ये प्रॉपर आपको बता रहा है कि सिग्निफिकेंट है कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये वैल्यू 0.05 से कम ना होती तो ये नॉन सिग्निफिकेंट यानी कि नो बता रहा होता। अब सिंपल सा रूल ये है कि अगर यहाँ पे येस आ जाए तो आप क्या करेंगे, कहेंगे कि इनमें फ़र्क है। ये क्यों कहेंगे? क्योंकि हमारे दो किस्म के हाइपोथेसिस होते हैं, एक होता है नल हाइपोथेसिस और एक होता है इसके उल्ट जिसको हम अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस बोलते हैं। नल हाइपोथेसिस हमें यह बताता है कि स्टूडेंट की age is equal to teachers की एज के, ठीक है, यानी कि नल हाइपोथेसिस का मतलब ये होता है कि सब बराबर है, सब एक जैसे हैं। और अगर पी की वैल्यू लेस देन 0.05 आ जाए देन हम इसको रिजेक्ट कर देते हैं, यानी कि इस पे काटे मीठे मार के कह देते हैं कि ये हम एक्सेप्ट नहीं करते। इसका उल्ट क्या होगा कि स्टूडेंट की एज कम है टीचर्स की एज से, या सेकंड क्या हो सकता है, टीचर की एज कम है स्टूडेंट की एज से, दोनों में से एक ट्रू है, ठीक है। वन टेल का मतलब है कि एक चीज़ ट्रू है, टू टेल का मतलब है कि दोनों चीज़ें ट्रू हैं। अब आप अगर गौर करें हमारे पास सिग्निफिकेंट टेस्ट हमें ये बताता है कि अल्फा, अ, पी की वैल्यू जो है वो लेस देन 0.05 है, यानी कि ये वैल्यूज़ लेस देन 0.05 हैं, जिसकी वजह से ये टेस्ट सिग्निफिकेंट है। सिग्निफिकेंट का मतलब ये हुआ कि वी हैव सिग्निफिकेंट रिजल्ट्स या statistical power to reject this null hypothesis, यानी कि अगर पी की वैल्यू लेस देन 0.05 है इसका मतलब है we are actually rejecting null hypothesis, इसको हम रिजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और अगर हम इसको रिजेक्ट कर रहे हैं इसका मतलब है दूसरों को हम हम कह देते हैं कि इन दोनों में से कोई एक ट्रू है, ठीक है। And this is how we can say कि स्टूडेंट की जो एज है is not equal to teachers की एज की, सिंपल। तो ये तीनों आपके अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस हो सकते हैं और अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस 1 2 3 डिफरेंट किस्म के आपके पास जो है वो चल सकते हैं। It's totally up to you कि आप कौन सा अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस जो है वो उसे अपने पास, अ, समझ के चल रहे हैं, ठीक है। तो ये था आपके पास नल हाइपोथेसिस और ये आपके पास है अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। ये तब आता है जब आप अल्फा की वैल्यू 0.05 से, अ, सॉरी, पी की वैल्यू 0.05 से कम होती है। अब ये पी क्या है, प्रोबेबिलिटी क्या है और बाकी चीज़ें क्या हैं, अगर आप मेरी स्टैटिस्टिक्स की बुक में जाएंगे तो ये सारी चीज़ें बड़ी डिटेल में लिखी हुई हैं कि आप किस तरीके से डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स जो है वो एनालाइज करते हैं और आपके पास हाइपोथेसिस और बाकी चीज़ें क्या होती हैं, जिसमें इन्फ्रेंशियल स्टैटिस्टिक्स भी आप देख सकते हैं, ठीक है। सो बेसिकली हम Bivariate Analysis कर रहे हैं और उसके अंदर हमने दो वेरिएबल्स को देखा है। अब क्योंकि हमारी वैल्यू पी की वैल्यू 0.05 से कम है, कितनी कम है, now we will see that. गौर करें, हमारे पास पी की वैल्यू 0.05 से कम है, ठीक है। तो अगर 0 पॉइंट से लेस देन 0.05 हो तो हम एक एस्टेरिक को शो करते हैं ज़्यादातर। अगर लेस देन 0.01 हो तो हम दो एस्टेरिक लगा देते हैं। अगर फिर भी लेस देन 0.001 हो तो हम तीन एस्टेरिक लगा के इसे शो करते हैं, लेटर ऑफ सिग्निफिकेंस कहते हैं इन्हें। मैं इसको कट करता हूँ और दोबारा से आपके सामने ये प्लॉट के बिल्कुल सामने में रख के बताता हूँ आपको। ये यूजुअली रूल ऑफ थंब होता है, जब भी आप कोई प्लॉट बनाते हैं तो आप इनके थ्रू जो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस है वो शो करते हैं, ठीक है। दो तरीके कार हैं कि इसी प्लॉट के अंदर आप ये वाली वैल्यूज़ को शो करें। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास लेस देन 0.05 है और 0.01 से ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि ये 0.006 है, यानी कि अगर हम वन टेल टेस्ट की बात करें तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो वैल्यू है डबल एस्टेरिक को शो कर सकते हैं, यानी इन दोनों में डबल एस्टेरिक का फ़र्क है। So what we can do, we can right click on that और हम इसी के अंदर इंसर्ट पे जाके यहाँ पे जाके टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं, टेक्स्ट बॉक्स ले आते हैं, यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स लगाता हूँ मैं और डबल एस्टेरिक को यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। लगाने के बाद इसी टेक्स्ट बॉक्स को थोड़ा सा ऊपर करके यहाँ पे शो कर देता हूँ, सिंपल। सो स्टैटिस्टिकल एनालिसिस आप इस तरीके से भी शो करते हैं। पहली चीज़ ये हो गई क्या कि आप बताते हैं कि बेस्ड ऑन दी वैल्यूज़ हमारा statistical significant test less than 0.01 से भी लेस है, इसका मतलब है हम इन दोनों में फ़र्क देख रहे हैं। एस्टेरिक का मतलब इन दोनों में फ़र्क है। एक और तरीकाकार ये होता है कि ये जो पी की वैल्यू आपके सामने आई है ना, ये वाली वन टेल t test वाली जो है, इसको मैं उठा के यहाँ पे पेस्ट कर दूँ। कैसे पेस्ट करना है, अगेन यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ, इंसर्ट पे जाता हूँ, टेक्स्ट बॉक्स को ऐड करता हूँ।
यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ p value is equal to, और यहाँ पे जो पी वैल्यू उसको मैं लिख देता हूँ पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स या point zero zero seven, point zero zero seven, simple. तो आप इस तरीके से पी वैल्यू भी ग्राफ के अंदर शो कर सकते हैं, समथिंग एट द कॉर्नर, ठीक है, इस तरीके से। और यूजुअली ये रेड कलर के अंदर शो की जाती है या ब्लू कलर के अंदर, जस्ट टू शो कि आपके पास क्या डिफरेंस है, या ग्रीन कलर के अंदर भी कर सकते हैं, but it's totally up to you. मैं इसको थोड़ा सा रेड कलर में ले जाता हूँ, ब्लैक में भी कर सकते हैं, it's totally up to you, मतलब कोई इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं है। बेसिकली आपको बताना है कि ये इस तरीके से चल रहा है। एंड ये आपका Bivariate Analysis है, यानी कि आपने दो वेरिएबल्स के दरमियान फ़र्क देखा। समझ आ गई यहाँ तक? And this plot can actually be representative as कि जो टीचर्स की एज है that is 6.5 years more than students की age on an average based on the data जो आपके पास यहाँ पे मौजूद है। तो ये तो हमने लगाया t test. t test ने क्या किया, दोनों के दरमियान फ़र्क बताया, पी की वैल्यू हमें दी, और हमारे पास मल्टीपल और भी वैल्यूज़ हैं which we are not going to, uh, going into detail at the moment, सिर्फ आपको बताने के लिए, ठीक है। अगर आप अब गौर करें, हमारे पास इफेक्ट भी आया आर, ठीक है। अब इन दोनों वैल्यूज़ का हम एक और टेस्ट कर सकते हैं, दो वैल्यूज़ का एक और टेस्ट कर सकते हैं which is called correlation test. Bivariate की अगली टाइप है, इन दोनों का कंपेयर कर लिया, अब इन दोनों का correlation भी हम निकाल सकते हैं। correlation कैसे निकाला जाता है, अगर मैं इसी डेटा को कॉपी करूं, कॉपी करने के बाद यहां पे ले आऊं, लाने के बाद मैं इंसर्ट पे जाऊं, इंसर्ट पे जाने के बाद लाइन प्लॉट यहां पे मैं बनाऊं, राइट क्लिक करूं, डेटा सेलेक्ट करूं और ऐड, बल्कि यहाँ की बजाय यहाँ पे क्लिक करके ये डेटा मैं यहाँ पे ले आऊँ, एंड हियर यू गो, ठीक है। एक तरीकाकार ये है कि आप लाइन प्लॉट बना लें सिंपली और आपको समझ आ जाए कि क्या एक के बढ़ने से दूसरे की एज जो है वो बढ़ रही है या कम हो रही है। सो यूजुअली आप इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल्स को उसमें देखते हैं। तो इस मिसाल के लिए मैं एग्जाम्पल को थोड़ा सा मॉडिफाई करूंगा, दो वेरिएबल ऐसे जिनमें डिपेंडेंस का रिलेशनशिप हो, क्योंकि यहाँ पे टीचर और स्टूडेंट की एज डिपेंड नहीं करती एक दूसरे पे। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस लेके आते हैं, ठीक है। वो क्या है कि स्टूडेंट की जो एज है उसको हम कंपेयर करते हैं वेट की बेस पे, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर एज हमारे पास 25 है, वेट हमारे पास 40 है। अगर एज हमारे पास 20 है, वेट हमारे पास 33 है। अगर एज 19 है तो वेट 30 है। अगर एज 23 है तो हमारे पास वेट जो है वो होना चाहिए 35 के करीब। अगर हमारे पास एज बत्तीस है तो वेट हमारे पास पचास हो सकता है, बल्कि नहीं पचास नहीं, ये अस्सी होगा। और अगर पच्चीस है तो इसको हम कर लेते हैं सत्तर के करीब, अगर बीस है तो इसको तैंतीस रख लेते हैं, और अगर हमारे पास एज किसी की तीस है तो ये पच्चीस की बजाय इसको मैं पैंसठ कर देता हूँ। तो क्या आपको भी पता है कि जितनी किसी की एज ज़्यादा होगी उतना उसका वेट भी ज़्यादा होगा। मिसाल के तौर पे जो काका है दो साल का, उसका वेट मैक्सिमम दस किलो हो जाए बड़ी बात है, ठीक है, या तीन साल के काके का, ठीक है। सो यू कैन से कि कम एज हो तो आपका वेट भी कम होता है, अगर एज ज़्यादा हो तो वेट भी ज़्यादा होता है, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गई। अब हम क्या करते हैं, इसका एक एनालिसिस करते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे शो कर सकते हैं। एडिन्स में जाएं, अगेन data analysis tool pack में जाएं, यहाँ से आप सेलेक्ट करें correlation, correlation टेस्ट को सिलेक्ट करें, ओके करें। इनपुट रेंज पहले वाली दें, मैं इसको उठा के थोड़ा सा इस साइड पे ले आता हूँ ताकि आपको जूम्ड इन नजर आए। इनपुट रेंज पहले वाली हमारे पास है एज, दूसरे वाली हमारे पास है वेट, अल्फा हमने पॉइंट जीरो फाइव रख लिया, एंड देन कॉलम्स की हेडिंग्स हमारे पास हैं। पियर्सन्स correlation हम देखेंगे, ठीक है, नंबर ऑफ टेल्स हम टू रखते हैं, आउटपुट रेंज हम चाहते हैं कि यहाँ पे हमारे पास डेटा की वैल्यूज हैं। ओके करता हूँ, ये रहा जी आपका correlation टेस्ट। आपके पास एक नहीं तीन correlation टेस्ट ऑटोमेटिकली आ गए हैं। पहले को बोलते हैं pearson, दूसरे का नाम है स्पीयरमैन, तीसरे का नाम है कैंडल्स टाउ, ठीक है। सो आपके पास pearson कोएफिशिएंट t test की बेस पे भी होता है और pearson कोएफिशिएंट फिशर की बेस पे भी होता है। इसकी डिटेल में नहीं मैंने जाने वाला, मैं सिर्फ आपको बताने वाला हूँ कुछ चीज़ें। अगर आप देखें तो correlation है पॉइंट एट नाइन, ठीक है, और यहाँ पे अगर देखें आप तो correlation स्पीयरमैन है पॉइंट नाइन सिक्स, कैंडल्स का correlation है पॉइंट नाइन जीरो। इसका मतलब है कोई भी correlation टेस्ट कर लें, it is actually high. High कैसे है मैं अभी आपको बताता हूँ। मैं यहाँ पे इंसर्ट पे जाके अगर मैं एक स्कैटर प्लॉट ड्रा करूँ तो मेरे पास जो डेटा है, सिलेक्ट डेटा पे जाके मैं यहाँ से इस डेटा को सिलेक्ट करूँ, ये मेरे पास स्कैटर प्लॉट है, ठीक है। अगर आप गौर करें यहाँ पे आपके पास स्कैटर प्लॉट एज और वेट की बेस पे बना हुआ है, ठीक है। ये दोनों डेटा मैंने सेलेक्ट किए हैं और आप देखें अगर किसी की एज तीन साल है उसका वेट दस साल है, अगर किसी की एज बीस साल है उसका वेट तीस साल के तीस, तीस के करीब है केजीज में, and so on and so forth. अब मैं इस प्लॉट को पहले थोड़ा सा रिफाइन करता हूँ आपको दिखाने के लिए, फिर मैं बताता हूँ कि कैसे ये मैटर करता है। मैं पीछे से स्कैटर इसका हटा रहा हूँ, जो बॉक्स है, हॉरिजॉन्टल लाइंस भी दूसरी लाइंस भी हटा दी, यहाँ पे क्लिक किया, आपको भी पता है कि मैं कौन सा काम करने वाला हूँ आप।
यहाँ पे हमने सॉलिड लाइन ऐड की, इसको हमने 1.5 कर दिया, यहाँ पे भी ऐड की, इसको भी 1.5 कर दिया, हमने फिर इसको सेलेक्ट किया, इसको बोल्ड कर दिया, यहाँ से भी सिलेक्ट किया, इसे बोल्ड कर दिया। ये वाली लाइन जो है सॉलिड ब्लैक हमने सेलेक्ट कर ली, इसको नीचे वाले, नॉट दिस वन, ये वाली लाइन को हमने सॉलिड ब्लैक कर दिया। अब आपके पास यहाँ पे एक्सिस ऑप्शन है, टिक मार्क्स हैं, मैं इसको आउटसाइड कर देता हूँ, ये वाले भी आउटसाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारे पास इस तरीके से आ रहा है वैल्यू, ठीक है। अब आप देखें जो मेन चीज़ है, हमारे पास एक्सिस मौजूद है, यहाँ पे एक्सिस के टाइटल्स में डालता हूँ। यहाँ पे एक्स एक्सिस में है हमारे पास एज, ईयर्स के अंदर आपने हमेशा यूनिट लिखना होता है, और यहाँ पे हमारे पास है वेट केजी के अंदर, ठीक है। आपने हमेशा यूनिट ज़रूर लिखना होता है, यूनिट के बगैर कोई काम नहीं होगा, यूनिट आपने ज़रूर मेंशन करना है, ठीक है। अब आप देखें जो मेन काम है, इसी के अंदर अगर आप गौर करें, ऐड के ऊपर क्लिक करने के बाद हमारे पास एक ट्रेंड लाइन आती है। ये वाली ट्रेंड लाइन बेसिकली आपको फॉरकास्टिंग प्रोवाइड करती है कि हो क्या रहा है यहाँ पे, ठीक है। और आप उस ट्रेंड लाइन के बेस पे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ट्रेंड लाइन कैसे चल रही है। ये ट्रेंड लाइन जो है ये आपको बताती है कि आपका पॉजिटिव रिलेशन है इन दोनों चीज़ों का, नेगेटिव है या न्यूट्रल है, ठीक है। अब ये हमारे पास बेसिकली क्या है, कौन सा रिलेशनशिप है यहाँ पे, पॉजिटिव रिलेशनशिप है। कैसे? क्योंकि यहाँ से ऊपर को बढ़ रही है। अगर ये इस तरीके से ऊपर से नीचे आ रही होती तो ये कौन सा रिलेशनशिप होता, नेगेटिव, यानी कि इस तरीके से आ रही होती। और अगर ये बिल्कुल ऐसे सीधी होती तो इसको बोलते हैं neutral relationship. Positive, negative and neutral. यहां तक क्लियर होगी आपको बात। अब मैं आपको बताता हूं ये कैसे मैटर करती है। अगर आप गौर करें, ये अब मैं कुछ लाइनें ड्रॉ करने वाला हूं रेड वाली। अगर ये कुछ इस तरीके से ट्रेंड लाइन होती तो ये नेगेटिव रिलेशनशिप होता। क्यों? क्योंकि एक के बढ़ने से, एक चीज़ के बढ़ने से जो लेफ्ट टू राइट बढ़ रही है, दूसरी चीज़ कम हो रही है। आप ऊपर से देखें नीचे आ रही है, यानी कि अगर एक चीज़ के बढ़ने से दूसरी चीज़ कम हो, इसको हम नेगेटिव रिलेशनशिप बोलते हैं, ठीक है, नेगेटिव रिलेशनशिप। अगर एक चीज़ के बढ़ने से दूसरी चीज़ कम हो रही हो, उसको हम क्या बोलते हैं, नेगेटिव रिलेशनशिप, ठीक है। और अगर एक चीज़ के बढ़ने से दूसरी चीज़ बढ़ रही हो तो इस चीज़ को, इसको बोला जाता है पॉजिटिव रिलेशनशिप, यानी कि एक चीज़ बढ़ रही है, दूसरी भी बढ़ रही है, इसको हम बोलते हैं पॉजिटिव रिलेशनशिप।
ठीक है। और ये तब होता है जब दो वेरिएबल्स आपस में डिपेंड कर रहे हों। डिपेंड क्या होता है कि वेट जो है ये ऑफ कोर्स आपकी एज पे डिपेंड करता है। जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हैं आपका वेट बढ़ता जाता है at a point, at a given point in time, ठीक है। सो आप ये देख पाते हैं कि जिसकी एज तीस है वो उसका वेट जो है वो एक बच्चे से, एक छोटे काके से ज़्यादा ही होगा। जिसकी एज ज़्यादा है आपसे पैंतीस चालीस साल है, अंकल्स अक्सर औकात जो होते हैं उनकी, उनका वेट जो है वो और थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, अक्सर औकात जो फिट नहीं रहते। So this is how you can show. अब यही काम बजाय इसके कि हम पॉजिटिव नेगेटिव और कर्व्स में देखें, हमारे पास वैल्यूज़ होती हैं जिनकी बेस पे हम यही एनालिसिस कर सकते हैं। जो वैल्यूज़ हैं pearson का correlation, यानी कि आर की वैल्यू, pearson आर कोएफिशिएंट, ये pearson की कोएफिशिएंट की वैल्यूज़ हैं जो हमारे पास यहाँ पे शो कर रही हैं, ये वाली, ठीक है। और अगर इसकी पी वैल्यू सिग्निफिकेंट हो, जो यहाँ पे हमें शो करवा रही है ये सिग्निफिकेंट हो, देन वी कैन से कि जो हमारा रिजल्ट है दैट इज ऑल्सो सिग्निफिकेंट। ये पी वैल्यू पॉइंट जीरो फाइव से कम है तो ये सिग्निफिकेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा नल हाइपोथेसिस था वो स्टेट करता था कि एज और वेट आपस में कोई रिलेशनशिप नहीं रखते। अल्टरनेटिव क्या हुआ कि एज एंड वेट आपस में पॉजिटिव या नेगेटिव या कोई भी रिलेशनशिप रखते हैं। नाउ वी विल सी वो कौन सा रिलेशनशिप है। अगर वैल्यू, अब सुनिएगा बड़ी गौर से, अगर आपके पास वैल्यू ज़ीरो हो इस pearson correlation की, स्पीयरमैन्स की या कैंडल्स टाउ की, तो इसका मतलब है नो रिलेशनशिप, इसको हम बोलते हैं न्यूट्रल, न्यूट्रल रिलेशनशिप होगा अगर वैल्यू ज़ीरो हो, ठीक है। अगर वैल्यू नेगेटिव की तरफ हो, यानी कि माइनस वन की तरफ हो, इसको बोलते हैं नेगेटिव रिलेशनशिप, ठीक है। और अगर पॉजिटिव वन हो तो इसको बोला जाता है, क्या बोला जाता है, हाँ जी, पॉजिटिव रिलेशनशिप। तो अब आपको समझ आ गई होगी कि नेगेटिव, न्यूट्रल एंड पॉजिटिव कैसे बनता है, ठीक है। अब क्योंकि हमारी वैल्यू जो है, अगर आप गौर करें पॉइंट एट नाइन है, तो ये कौन सा रिलेशनशिप हुआ, ये इस कैटेगरी में फॉल करता है। अगर कोई साइन ना हो तो पॉजिटिव है, पॉइंट एट नाइन। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारे पास वैल्यू है that is having a positive relationship. और आपको एक और मज़े की बात यहाँ पे बता दूं, correlation का जो टेस्ट है जो Univariate Analysis के अंदर पाया जाता है वो यूजुअली ज़ीरो से माइनस वन एंड ज़ीरो से प्लस वन तक ही होता है। वैल्यूज इसी के दरमियान दरमियान घूमती हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। तो अगर आपकी वैल्यू ये सेंटर क्रॉस कर जाए दोनों साइडों पे, यानी कि पॉइंट फाइव प्लस में भी एंड पॉइंट फाइव माइनस में भी, यानी कि इन इन जगहों पे वैल्यूज अगर आपकी आए, हम कह सकते हैं कि ये हाईली कोरिलेटेड है, ठीक है। ऑफ कोर्स अगर 80 से भी ऊपर होगा, यानी कि 0.89 से भी ऊपर होगा, then we can say it's really highly correlated in positive correlated. Usually लोग यही वैल्यू 0.7 को भी कंसिडर करते हैं, दोनों साइडों पे, नेगेटिव भी पॉजिटिव भी 0.7, ठीक है। सो आप यहाँ से भी देख सकते हैं हाईली कोरिलेटेड, तो इसको आप कह सकते हैं नेगेटिव correlation, यहाँ पे कह सकते हैं हाईली नेगेटिव, यहाँ पे कह सकते हैं पॉजिटिव correlation और यहाँ पे कह सकते हैं हाईली पॉजिटिव। तो अब जो हमारा रिलेशनशिप है यहाँ पे correlation, that is highly positive correlation, यानी कि एक वैल्यू के बढ़ने से the second value is increasing. इसी वजह से ये कमांड इस तरीके से आ रही है। अब आप कैसे शो करते हैं इसको? सिंपल है, आप यहाँ पे पी वैल्यू और Pearson's आर वो भी वैल्यू देते हैं। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, इंसर्ट पे जाता हूँ, बॉक्स पे जाता हूँ, यहाँ पे जाने के बाद बॉक्स सेलेक्ट करता हूँ, Pearson's आर की वैल्यू यहाँ पे लिख देता हूँ which is point eight nine, zero point eight nine three. तो तीन डेसिमल वैल्यूज तक इनफ होता है इस वैल्यू को लिखना। And this is your value of Pearson's R. R क्या है? ये बेसिकली कॉफिशिएंट है ऑफ correlation. इसको हम थोड़ा सा इटैलिसाइज भी करके अक्सर औकात लिख देते हैं इस तरीके से, ठीक है। सो ये आप बता सकते हैं कि ये हाईली पॉजिटिव है किस बेस पे, ये आपने ये भी बता दिया। अब एक और काम आप कर सकते हैं, ये जो मेरे पास वैल्यूज़ हैं इनको मैंने ऑटोमेटिक नहीं किया, तो अगर आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो सही प्रोसीजर को फॉलो करते हैं, you can make them blackish, ठीक है। अब आप एक और बात नोट करें कि यहाँ पे ये प्लॉट बन गया, ये पी वैल्यू भी अगर आप लिख देंगे तो आपका फ़ायदा है। जैसे हमने यहाँ पे लिखी है ना पी वैल्यू, इसी तरीके से मैं इसी को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे इसकी पी वैल्यू भी दे देता हूँ which is point zero zero six seven, यानी कि पॉइंट जीरो जीरो एट, ठीक है। So now we don't need to add those asterisks, rather we can say कि pearson आर की बेस पे हमारा जो रिलेशनशिप है वो पॉजिटिव रिलेशनशिप है। सो अब आपने देखा कि हमने दो किस्म के Bivariate Analysis किए हैं, एक में t test किया और एक में हमने क्या किया है, correlation का टेस्ट किया है। अब ये दोनों टेस्ट जो हैं ये दो वैल्यूज़ को कंपेयर करने के लिए किए जाते हैं, यानी कि दो वेरिएबल्स को कंपेयर करने के लिए। और आपको जो मैंने टूल बताया है, एडिन जो मैंने बताई है रियल स्टैटिस्टिक की, ये बेसिकली बहुत ही कमाल एडिन है। और आप देख भी सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास ये भी बताती है सिग्निफिकेंट है या नहीं है, पी वैल्यू कौन सी है, pearson's कॉफिशिएंट अगर फिशर की बेस पे देख रहे हैं वो क्या है, और यहाँ पे अगर आप t test की बेस पे देख रहे हैं तो वो क्या है। So this is how you can say anything regarding जो आप काम कर रहे हैं। अब अगर आप गौर करें थोड़ा सा, ये वही वैल्यू नहीं है पी की वैल्यू जो यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, ठीक है, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स सेवन। इसका मतलब ये है कि ये जो पी की वैल्यू है ये इन दोनों डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट कॉलम्स को आपस में कंपेयर करके ये भी बता रही है कि ये दोनों डिफरेंट हैं, सिग्निफिकेंटली डिफरेंट हैं। So that's how every statistical analysis is actually linked to the other one. यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है, समझ आ गई correlation की? जिन लोगों को समझ आई है please write down in the chat, ताकि मुझे पता चले कि आप लोग मेरे साथ साथ काम कर रहे हैं। And then we will move towards our next analysis, और उसके अंदर फिर हम मल्टीपल चीज़ें जो हैं और भी सीखने वाले हैं। एंड होपफुली आपको ये समझ आ रही है कि प्रॉपर गाइडलाइन के साथ प्लॉट्स कैसे बनाने हैं। एक चीज़ मैं बता दूं, किसी भी प्लॉट का जो बॉर्डर है ना, उसे आपने नो लाइन कर देना है, बॉर्डर नहीं आपने शो रखना, क्योंकि बॉर्डर जो है बेसिकली वो प्लॉट्स को भद्दा सा बना देता है। एक और चीज़ आप कर सकते हैं, राइट क्लिक करके आप यहाँ पे ब्रिंग टू फ्रंट भी कर सकते हैं और आप इसी प्लॉट को सेव भी कर सकते हैं एज ए टेम्पलेट, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, इसको मैं एज ए टेम्पलेट यहाँ पे सेव कर सकता हूँ। मैं इसका नाम रख देता हूँ स्कैटर प्लॉट। तो जब कभी भी मैं स्कैटर प्लॉट बनाऊंगा तो इसी टेम्पलेट से मैं लेके आ सकता हूँ। इसका नाम मैं रख देता हूँ टेम्पलेट का, सेव एज टेम्पलेट। इसको मैं कह देता हूँ बार प्लॉट codanics, ठीक है। तो ये मेरे पास टेम्पलेट आ गया। सो आइंदा के लिए जब आप चार्ट बनाएंगे ना, आप इंसर्ट में जाएंगे, यहाँ से आप कोई भी चीज़ पे क्लिक करेंगे ना, फॉर एग्जांपल रिकमेंडेड चार्ट्स पे कर लिया, सॉरी इंसर्ट पे जाके आप यहाँ पे क्लिक करें, मोर कॉलम चार्ट्स, डेटा सेलेक्ट नहीं किया, sorry for that, insert recommended chart, यहाँ पे ऑल चार्ट्स पे जाएंगे, आप यहीं पे देखें टेम्पलेट्स आपके मौजूद हैं। तो मैं इस पर क्लिक करूंगा ना, ओके करूंगा, तो ये मेरे पास टेम्पलेट ऑटोमेटिकली आ गया। So I don't need to change this template again and again, एक ही दफ़ा बनाने की ज़रूरत है, then I can use these templates as it is. ठीक हो गया, यहाँ तक क्लियर हो गया। This is how you can do bivariate analysis. और होपफुली आप इंजॉय कर रहे हैं एक्सेल की आज की जो नाइट की ट्रेनिंग है। और अगर आपको मज़ा आ रहा है तो please write down in the chat, और अगर आप ये वीडियो बाद में देख रहे हैं then it's better कि आप अगर सब्सक्राइब कर लें एंड लाइक दिस वीडियो। अब हम नेक्स्ट lecture के अंदर करेंगे तीन या तीन से ज़्यादा वेरिएबल्स का एनालिसिस कैसे किया जाता है, ठीक है। और अभी तक हम न्यूमेरिक डेटा की बात कर रहे हैं, ठीक है। Let's see in the next lecture.